अगर आप मेडिसिन से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन चाहते हैं तो अभी सब्सक्राइब करें चैनल को knowledge4indian।
तो देखिए आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे, अगर आप शाकाहारी हैं, Vegetarian हैं, तो विटामिन B12 को कैसे बढ़ा सकते हैं। जो भी आप खाना खाते हैं, जो भी आप डाइट लेते हैं, ऐसा क्या खाएं जिससे कि आपका विटामिन B12 बढ़ जाए या फिर मेंटेन रहे। और देखिए कुछ कॉज, सिम्टम्स, ट्रीटमेंट के बारे में बात करूंगा। अगर आपको विटामिन B12 की कमी है तो क्या-क्या करना चाहिए। तो देखिए इधर जो है, अ, सबसे मेन चीज़ क्या है कि जो लोग Vegetarian हैं, जो शाकाहारी हैं, उनके साथ, उनके साथ जो है ज़्यादा दिक्कत है। अब जो नॉन वेज खाते हैं तो देखिए मीट हो गया, फिश हो गया, मांस मच्छी, चिकन, अंडे में बहुत अच्छी खासी क्वांटिटी में क्या होता है विटामिन B12, तो उनको कमी नहीं होती है अगर हम कंपेयर करें शाकाहारी से। तो तो देखिए इधर थोड़ा सा हम विटामिन B12 के बारे में बात कर लेते हैं। तो विटामिन B12 को जो है, अ, कोबालामिन भी बोलते हैं। अब देखिए आज की डेट में हर दूसरे तीसरे इंसान को विटामिन B12 की कमी है हमारे इंडिया में, हमारे भारत में। अगर हम कंपेयर करें फॉरेन से तो विदेशों में जो लोग रहते हैं उनसे, क्योंकि देखिए वो लोग मांस मच्छी यही सब खाते हैं, कहाँ, फॉरेन में। लेकिन इंडिया में हम ज़्यादातर जो है क्या है, Vegetarian है। अब इंडिया में देखिए जो नॉन Vegetarian भी है ना, वो डेली मांस मच्छी अंडा नहीं खाता है, वो भी हफ्ते में एक या दो बार खाता है। तो इसलिए इंडिया में ज़्यादा विटामिन B12 की कमी देखी गई है। अब देखिए विटामिन B12 की कमी है कि नहीं, इसको कैसे पता करें। तो सबसे पहले तो देखिए आप इसका एक ब्लड टेस्ट होता है वो करा सकते हैं। तो उसकी जो रीडिंग होती है 200 से 300 के बीच होती है, जो कि नॉर्मल लेती है 200-300 पिकोग्राम पर एम एल। अब देखिए इधर जो है डेली की रिक्वायरमेंट कितनी है, तो कि एडल्ट जो पर्सन होता है अप्रॉक्सीमेट करीब 2.4 एम सी जी डेली की रिक्वायरमेंट हमारे शरीर में, हमारे बॉडी में होती है किसकी, विटामिन B12 की। तो एक एडल्ट पर्सन के बारे में बता रहा हूँ, ये थोड़ा सा जो है चेंज हो सकता है, जैसे कि कोई प्रेग्नेंट वुमेन है, बच्चा है, लेकिन एक एडल्ट पर्सन के बारे में बता रहा हूँ कि 2.4 एम सी जी डेली हमको लेना चाहिए क्या, विटामिन B12। अब देखिए अगर विटामिन B12 की कमी है तो आपको बहुत सारी प्रॉब्लम हो सकती है, तो उससे भी आप अंदाज़ा लगा सकते हो कि आपको विटामिन बी, विटामिन B12 की कमी है। जैसे कि आपकी नसें कमज़ोर रहेंगी, क्योंकि आपको पता है कि विटामिन B12 जो है नसों को मजबूत करता है, और इसकी कमी है तो आपकी नसें कमज़ोर हो जाएंगी, आपको साइटिका जैसी बीमारी हो जाएंगी, आपके हाथ पैरों में झुनझुनी जैसा होगा, टिंगलिंग होगा, कोई सुई चबा रहा है, इस प्रकार से प्रॉब्लम होगी। इसके अलावा आपके नर्वस सिस्टम के लिए जो है अच्छा होता है विटामिन B12। इसके अलावा देखिए आपकी स्किन जो है येलोइश हो जाएगी अगर आपको विटामिन B12 की कमी है तो। इसके अलावा आपको वीकनेस जैसा लगेगा, आपको एनर्जी की कमी लगेगी, आप थके थके रहेंगे। इसके अलावा देखिए आपको मुंह में जो है अल्सर हो जाएंगे, मुंह में छाले हो जाएंगे, अगर विटामिन B12 की कमी है तो उससे छाले भी हो जाते हैं। इसके अलावा देखिए आपका सडन मूड चेंज हो जाएगा, आ, मूड चेंज हो जाएगा। इसके अलावा आपको एनीमिया भी हो सकता है, क्योंकि विटामिन B12 जो है आरबीसी को बढ़ाने का काम करता है, तो इससे खून की कमी भी हो सकती है।
अब इसके अलावा जो है ये डीएनए बढ़ाने में भी मदद करता है विटामिन B12। इसके अलावा आपके जो है बाल भी झड़ सकते हैं अगर विटामिन B12 की कमी है तो। तो ये कुछ सिम्टम्स हैं जो कि नज़र आएंगे अगर आपको विटामिन B12 की कमी है तो। तो देखिए ये तो बात रही सिम्टम्स की। अब भाई शाकाहारी लोग क्या खाएं, क्या उनको डेली रूटीन में शामिल करें जिससे कि विटामिन B12 की कमी ना हो। तो देखिए बहुत सारे शाकाहारी लोग ऐसे हैं जिन्होंने अंडा खाना चालू कर दिया। अगर आप अंडा खा सकते हैं तो बहुत अच्छी बात है। डेली दो होल एग खाएं डेली, और उसमें जो पीला वाला भाग है वो ज़रूर खाएं। लेकिन अगर आपका कोलेस्ट्रॉल बढ़ा है, जिसको बोलते हैं एलडीएल, जो कि बैड कोलेस्ट्रॉल होता है, तो उस कंडीशन में आपको पीला वाला भाग नहीं खाना है, सफ़ेद वाला भाग खा सकते हो अगर आपका एलडीएल बढ़ा है तो, क्योंकि ये आपके एलडीएल को, कोलेस्ट्रॉल को बढ़ा सकता है, या फिर आप डॉक्टर से सलाह करें। तो अगर आप शाकाहारी हैं और अंडे खा सकते हैं तो बहुत अच्छी बात है, दो अंडे डेली खाएं। इसके अलावा देखिए दो गिलास दूध पीना है आपको डेली, दो गिलास दूध। और इसके अलावा देखिए आप पनीर ले सकते हैं, पनीर जो है बहुत अच्छा सोर्स है विटामिन B12 का भी और साथ में प्रोटीन का भी। इसके अलावा आप दही ले सकते हैं, दही के अलावा आप पालक ले सकते हैं, पालक बहुत अच्छा सोर्स है विटामिन B12 का और बहुत सारे विटामिन भी मिलते हैं पालक में। इसके अलावा आप स्प्राउट ले सकते हैं, चुकंदर ले सकते हैं, और इसके अलावा आप केला ले सकते हैं। आप केला भी लेना है तो कम से कम एक दिन में दो केला ज़रूर खाना है। इसके अलावा आप सेब एप्पल ले सकते हैं, अब एप्पल भी आपको दो खाना है डेली। तो देखिए ये जो मैंने आपको आ, बताया है Vegetarian क्या क्या खा सकते हैं, तो ये अगर आप डेली शामिल कर सकते हैं अपने रूटीन में तो आपकी लगभग लगभग विटामिन B12 की कमी जो है मतलब नहीं होगी। तो इधर देखिए बहुत ज़्यादा जो है मतलब सोर्स नहीं है Vegetarian में। अब इधर थोड़ा बहुत तो हर चीज़ से मिलता है, दाल से भी मिलता है, सब कुछ मिलता है, लेकिन मैंने जो आपको बताया है उसमें अच्छा, अच्छी खासी क्वांटिटी में क्या मिलता है, विटामिन B12। अब देखिए अगर आपको विटामिन B12 की कमी हो गई है तो केवल ये जो मैंने डाइट बताई इससे कमी पूरी नहीं हो गई है। तो ऐसा है कि एक नॉर्मल पर्सन को इतना लेना चाहिए और थोड़ी बहुत कमी है तो इससे पूरी हो जाएगी, लेकिन अब भाई ज़्यादा कमी है तो उसके लिए आपको टैबलेट लेना पड़ेगी। टैबलेट कम से कम देखिए पाँच सौ एम सी जी वाली ज़रूर लें आप। और बहुत सारी टैबलेट आती हैं, बहुत सारी चीप मेडिसिन अवेलेबल हैं विटामिन B12 के लिए। अब जैसे कि न्यूरोबियन काफ़ी सस्ती मेडिसिन है, इस प्रकार से बहुत सारी टैबलेट हैं, आप कोई भी ले सकते हैं और पाँच सौ एम सी जी की होना चाहिए। लेकिन बहुत ज़्यादा देखिए, बहुत ज़्यादा आपको विटामिन B12 की कमी है और बहुत ज़्यादा नसें कमज़ोर हो गई हैं तो उस कंडीशन में 1500 एम सी जी तक की आपको एक टैबलेट लेनी है एक दिन में एक बार, या फिर आप एक बार डॉक्टर से सलाह कर लेंगे तो और बेहतर रहेगा। अब इधर मैं एक और इम्पॉर्टेंट बात बताने वाला हूँ। देखिए जिनको डायबिटीज़ या शुगर की बीमारी है या फिर जिनकी उम्र ज़्यादा हो गई है, साठ साल से ज़्यादा है, तो उनको देखिए जनरली एक टैबलेट जो है पाँच सौ एम सी जी वाली ज़रूर लेना चाहिए। डाइट तो ठीक है, जो मैंने बताया वो डाइट अगर आप लेंगे तो बहुत अच्छी बात है। लेकिन एक उम्र के बाद विटामिन B12 की जो है कमी ज़्यादा हो जाती है, उसका एब्जॉर्प्शन भी बॉडी में कम हो जाता है। और ख़ास तौर से जो डायबिटिक हैं, क्योंकि वो मेटफॉर्मिन वगैरह लेते हैं, तो वो क्या करती है मेडिसिन विटामिन B12 की कमी करती है। तो जिनको डायबिटीज़ है या फिर जिनकी उम्र ज़्यादा हो गई है, वो वैसे ही मैं सलाह दूंगा कि एक टैबलेट एक दिन में एक बार आप 500 सौ एम सी जी तक की ले सकते हैं या उससे कम वाली भी ले सकते हैं। तो उसके लिए एक बार आप डॉक्टर से सलाह कर लेंगे तो और बेहतर रहेगा। तो देखिए इधर मैंने काफ़ी कुछ विटामिन B12 के बारे में बता दिया है और Vegetarian जो है ख़ास तौर से उनको जो है मेरे वीडियो से काफ़ी हेल्प मिली होगी। तो इधर मेरा वीडियो ख़त्म होता है और अगर आपको इस टाइप से और भी वीडियो देखना है विटामिन B12 को लेकर, आगे भी मैं बहुत सारे ऐसे वीडियो जो है बनाऊंगा, बताऊंगा जो कि आपको शायद नहीं पता होगा। तो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिए और इस टाइप से वीडियो देखने के लिए आप मेरे चैनल को Subscribe कर लीजिए। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, जब तक आप बने रहिए और देखते रहिए आपके अपने चैनल में knowledge 4 indian.